हलो श्टूरेंट यह क्लास DRT फर्स्ट एर के लिए है जिसमें अपना सब्जेक्ट है रेडियोग्राफी फर्स्ट पॉर्जिस्निंग अपना टॉपिक तर्वा है अपर एक्स्टेमिटी अपर एक्स्टेमिटी में अपने हेंड के व्यूज पढ़ लिए रेश्ट जाने के भुजा जिसमें अपने रेडियस और अनला दोबोन होती है उसके आगे अपने व्यूज स्टार्ट करते हैं झाल झाल यहां अपने बात करते हैं फोरार्म की फोरार्म स्टार्ट करने से पहले अपने एक बार उसकी एनाटोमी पढ़ लेते हैं फोरार्म कंसिस्ट अफ तू लॉंग बान रेदियस और अनला फोरार्म उसकी बान वो अपने दो बान से मिलके बनी हुई होते हैं दो लंबी बान से होते हैं कौन कौन सी रेदियस और अनला radius placed laterally and unlub placed middle side which articulates with radio-unlar joint अपनी जो radius बहुन होती है वो laterally side होती है और जो अपनी unlub होना वो अपनी middle side होगी और यह दोनों आपस में जुड़ती है कहां से जुड़ती है radio-unlar joint की जुड़ती है तो उस joint को अपने क्या बोलेंगे radio-unlar joint यह lateral side और middle side पैसेंट जब AP position में होता है तो उस प्रकार से बताए गई है जब अपना थंब है यह radius bone की तरफ होता है और जो अपना little finger है वो अपनी अनला बॉन की तरफ होता है यानि थंब की तरफ अपनी radius bone होगी lateral side और little finger की तरफ अपनी अनला बॉन होगी middle side यहां आपने अब forearm के अपने views start करते हैं तो forearm का सबसे पहला अपना view आता है ap view सबसे पहले बात करते हैं इसके indication की indication क्या होगा to see the fracture and pathological condition इस bone में कोई भी fracture हो गया है या कोई pathological condition है उसको check करने के लिए उस condition में अपने ap view किया जाता है cassette size की बात करें तो cassette size इसमें अपना रहेगा दस बारा या बारा पंदरा का next अपने बात करते हैं position of patient की patient की position इसमें क्या रहेगी देखो the patient is seated near the x-ray table with the forearm resting on the film patient क्या है अपना x-ray table के पास बैठेगा और अपनी जो forearm में उसको x-ray table पर रखेगा जहां अपनी cassette रखे हुए उसके उपर रखेगा the elbow is fully extend and forearm is placed on the cassette in supine position जो अपनी elbow उसको fully extend करेंगे बिलकुल सिधा करेंगे और forearm को अपनी जो cassette table पर रखे विया उसके उपर supine position में यानि की AP position में रखेंगे बोथ elbow and wrist joint should be included on the film अपनी film है उसमें अपने दोनों joints कौन कौन से wrist joint और elbow joints फिलम में include होने चाहिए या अपने जब forearm का view ले रहे हैं तो अपना wrist joint तो confirm आना ही चाहिए या फिर elbow joint आना चाहिए जिससे अपने को पता लग जाए कि यह upper part और यह lower part जिस प्रकार से मैंने आपको बताया था तब अपने लेक का वियू करते हैं हुमर्स का या कि टीबिया और फिबूला का तो उस टाइम अपने साथ में क्या है एक joint को included करते हैं ताकि अपने को पता लग जाए कि इसका अपर पार्ट बोन का कौन सा और लोवर पार्ट कौन सा है यह पैसेंट अपने पास आया पैसेंट को हैंड को fully extend किया एलबो को और अपने हाथ को सुपाइन पोजिशन में टेबल पर रखेंगे जिसमें अपने जो फिलम लगाते हैं उसके अंदर एलबो जोइंट हो या रिस्ट जोइंट या फिर दोनों include होने चाहिए अपने बात करते हैं पॉजिशन ओफ कैसेट के पॉजिशन क्या रहेगी दगैसेट इस प्लेश्ड अंडर दा अफेक्टेड फोराम के नीचे रखते हैं जिसके अंदर अपने अलबो जोइंट और रिस्ट इंक्लूडेड होने चाहिए अब शेंटरल ले ओवर दर मिडल ओफ फोराम एड राइट एंगल टो दा फिलम अपने जो सेंटरल रहे है वह फोराम को बिल्कुल मिडल पॉइंट पे आनी चाहिए और बिल्कुल सही एंगल पे अपने एक्स पोज किया जाता है यह जैनि सेंटरिंग अपने बिल्कुल इसेंट में करते हैं अब यह जखो इस इमेज में अपने को दिखार रखाया कि पैसेंट एक्सेटेबल के पास बैठा हुआ है उसके एल्बो को फुली एक्स्टेंड करके और उसकी फोराम को कैसेट पे सुपाइन पोजिशन में रखा हुआ है उसके बाद अपने यह इंकुड़ेड होने चाहिए सेंट्र की बात करें तो देचो सैंट्र फैसेंटर इस और हम इल्बो जोन्टि sudah होने चाहिए इस प्रकार से अपने की पॉजिशन लगये जाती है कि नेक्स देखो अपने को एक नोट लगाके स्पेसल बात बताएगी है कि इसका पीए व्यू किस प्रकार होता है अपने कंफर्टेबल पॉजिशन कौन सी रहती है फोराम की एपी पॉजिशन अगर पीए पॉजिशन करनी पड़े कि अपने उस कंडिशन में जब एपी पॉ पार रही है तो उस कंडिशन में अपने पॉजिशन भी की जाती है देखो क्या कह रहे हैं दिस व्यू उज डन वेन दपैसेंट इस अनेबल टू रोटेट हीज हैंड इन सुपाइन पोजिशन यह वी तब क्या जाता है तब पैसेंट अपने हाथ को सुपाइन पोजिशन स और आम इन प्रोनेशन तब पैसेंट के हाथ को क्या है प्रोनेशन में रखा जाता है और व्यू लिया जाता है यहनि बाइचांस देखकेशी कि हाईंड में फैक्ट्टर आ गए उसके प्लाइस टाकी या फिर कोई ट्रोमा केस का पैसेंट आगया जिसके रेडियस और अनल पोजिशन में जिस प्रकार से उसका हाथ है उसी प्रकार से उसी कंडिशन में टैबल पर रखा जाता है क्योंकि अपने उसको हाथ को रोटेट करेंगे और करेंगे तो कुछ भी हो सकते हैं या लाना है अगर अपि वियू नहीं हो पा रहा है तो अपने पी वियू करके image ले जाती है पी वियू करते हैं तो अपना जो hand और जो अपनी फु WAT में वह um चैसले भी आ है कि ऐसके बाद अपने बात करते है 될 पेरेंस की रेडियो लोजिकल अपेरेंस इसम में क्या रहे अपस में क्या करती है कौन सी पॉजिशन में पीए पॉजिशन में रेडियस और अनला एल्बोजोड के पास से एक दूसरे को क्रॉस करेगी और एपी पॉजिशन में अपने को दोनों बिल्कूल स्टेट क्लियरली सेपरेट दिखाई देती है दा कारपल बॉन्स आर वेल सीन और अपने को कारपल्स बॉन्स भी क्लियरली सीन हो जाती है यहां अपने बात करते हैं एक्सपॉजर की एक्सपॉजर इसका क्या रहेगा डिस्टेंस रहेगी अपने नबे टू सो सेंटिमिटर केवी रहता है अपना 50 से 60 अमेस अपने देंगे 10 से 15 और ग्रिड का यूज नहीं करेंगी अगर प्रॉण्ट पॉजिशन करना है पेशेंट का जिसमें पेशेंट किया अपने हाथ को एपी पोजिशन में नहीं लासेंगे क्योंकि उसके जो फोर आर्म उसमें फ्रेक्चर इसलिए उसी कंडिशन में जिस कंडिशन में उसका हाथ है वैसे के वैसे ही अपने को रेडियोलोजिकल इमेज ली जाती है यह देखो अपने को एक इमेज दिखा रही है यह अपने हैंड के एपी पोजिशन की इमेज है जिसमें अपने को रेडियस और अनला दोनों पैरलल और क्लीर ली सीन हो रही है इसमें देखो अपर पार्ट कौन सा है उपर के पार्ट में देखो अपने को कारपल बॉन भी दिखाई दे रही है तो अपर पार्ट उपर वाला हो गया और निचे के तरफ वाला पार्ट कौन सा हुआ elbow joint वाला इस प्रकार से image का पता लगाया जाता है अगर patient का hand normal है और अपने को अपने forearm का prone position में image लेनी है याई पीए view करना है तो अपने क्या करते हैं पैसेंट के elbow को flex करवाते हैं और hand को prone position में याई अपने forearm को prone position में cassette पर रखा जाता है और centring वही बिलकुल forearm के midpoint में किये जाएगी इसके अंदर अपने elbow joint और wrist joint दोनों included हो जाते हैं अगर पैसेंट के हैंड में फेक्टर है पैसेंट हाथ को सिदा नहीं कर पा रहा है उस कंडिस्टिन में भी अपने इसे प्रकार से forearm का PA view किया जाता है यहां अपने को एक radiological image दिखार की इसमें देखो साब साब पता चल रहा है कि अपने एक elbow को flex किया हुआ है उसके बाद hand को prone position में रखके view लिया हुआ है तो इसके अंदर तो starting point है elbow के पास वाला यहां देखो अपने रेडियस और अलना एक दूसरे को अलके से superimpose करें cross position में आ रही है बागे अपने का आगे का part parallel दिखाई देता है तो अब उसके बाद अपने बात करते हैं four arm के लेटर व्यू की फॉरायं के लेटर व्यू की इंडिकेशन क्या रहेगी to see the fracture यह को ने में अपने फोराम का व्यू किया जाता है कैसेट साइज इसमें वही रहेगा अपना दस बारा और बारा पंद्रा का जिसमें अपनी फोराम और आशानी से जिस्ट जोइंट और एल्बो जोइंट के साथ पूरी इंक्लूडेड हो जाती है अपने बात करते हैं पॉजिशन ऑफ पैशेंट पैसेंट की पॉजिशन क्या रहेगी देख वापने को फोराम में का पहले अपने क्या किया इभी? review कर लिया अब अपने को लेट लेटर करना तो लेटर मुआ पोजिशन कैसे रखेंगे पैसेंट सिटेट नियर डा एक्स-रे टेबल विड़ दफ़ आम है से अधे पयारे पास में आके बैठेगा और अपनी फोर आर्म को फिलम पर प्रोन पॉजिशन में रख लेगा अब अपने क्या करेंगे जो अपनी अपनी एलबो उसको फ्लेक्स करेंगे और अपने हाथ को कैसेट पे रखते हुए 90 डिग्री रोटेट करेंगे जिसे अपने फॉराम के 90 डिग्री रोटेट हो जाएगी और अपनी forearm lateral position में आ जाएगी अपना हाथ पहले PA position में था उसके बाद अपन ने क्या किया इसको 90 degree rotate करके lateral position में ले आए जब अपना hand, flanges, wrist joint सब भी lateral position में आ जाएगी तो अपनी forearm भी क्या है? lateral position में आ जाएगी forearm is contact with the cassette including the wrist and elbow joint जो अपनी forearm होती है वो पूरी cassette के touch में रहेगी और उसके साथ अपने wrist joint और elbow joint आएगे जो अपने image लेते हैं उसके अंदर पूरी forearm और wrist और elbow joint आने चाहिए इसलिए forearm को बिल्कूल cassette के touch में रखा जाता है नेक्स्ट अपने बात करते हैं पॉजिशन ओफ कैसेट की पॉजिशन इसमें क्या रहेगी कैसेट की पॉजिशन वही सेम रहेगी दे कैसेट इस प्लेश्ट अंडर दा अफेक्टेड फोराम कैसेट को अपने अफेक्टेड फोराम की निचे रखेंगे जिसके अंदर अपने फोरारम, wrist joint और elbow joint क्लियरली आने चाहिए सेंट्रिंग की बात करें तो देखो सेंट्रिंग की जाती है कि यह अपने को यहां पर पैसेंट के फोराम की पॉजिशन दिखा रखी है जिसमें पैसेट को एक्सेटेबल के पास बेठाया जाता है फिर कैसेट पर उसके हाथ को पॉजिशन में रखा जायेगा, elbow को flex करेंगे और हाथ को अपने 90 डिग्री पर ले आएंगे इन, पॉजिशन में है तो पॉजिशन से 90 डिग्रीpaper है उय सब्सक्रांट को लेडिल्स पॉइशन में ले आएंगे जब अपना हैंड लेटल पॉइशन में आ जाएगा तो अपनी स्कूरल महीं क्या है लेटल पॉजुँआ में आजाती है उसके बाद सेंट्रिंग की बात करें तो देखो centring बिल्कुल अपनी forearm के midpoint में की हुई है नेक्स्ट अपने बात करते हैं radiological appearance की radiological appearance इसमें अपने क्या दिखेगा the radius and ulna are superimposed on each other जो अपने radius और ulna है वो एक दूसरे को clearly superimposed करती हुई अपने को दिखाई देती है the carpal bone are well seen अपने को carpal bone भी दिखाई देती है लेकिन carpal bone lateral position में किस पकार दिखाई दे रही थी superimposed तो इसमें भी अपने को superimposed carpal bone दिखाई देती है कि नेक्स्ट अपने बात करते हैं एक्सपोजर की एक्सपोजर इसमें क्या रहेगा distance रहेगे अपने 90-100 cm केवी रहता अपना 55-60 अम्यस अपने रखेंगे 10-15 और grid का यूज नहीं करेंगे क्यों grid का यूज अपने तब करते हैं तब बहुत ज्यादा एक्सपोजर देते हैं और फेटी पार्ट होता है यहां देखो अपने फोराम का लेटल पॉजिशन में व्यू दिखा रहा है जिसमें पता लग रहा है कि एल्बो को फ्लेक्स करके हैंड को लेटल पॉजिशन में लाया गया है एल्बो फ्लेक्स होने के बाद अपना हैंड को लेटल पॉजिश्चन में लाया तो पूरा हाथ अपना विद फोरार्म लेटल पॉजिशन में आ जाता है तो lateral position में अपने को radius और unlike दूसरे को उपर superimpose दिखाई देती है और metacarpals sorry carpals bond दिखाई दे रही वो भी एक दूसरे को उपर superimpose दिखाई दे रही है यह अपने hand का lateral position की radiological image है इसमें आगे आपको एक forearm के AP view की और lateral view की image दिखाई गई है कि अपने अगर image देखें दोनों की तो उसमें एक में अपने को clear और parallel bone दिखाई दे रही और lateral view में अपने को दोनों bone एक दूसरे को उपर superimpose दिखाई दे रही है इस प्रकार से अपने ये view किये जाते हैं इस प्रकार यहां अपने forearm का AP view और lateral view और अगर AP view में patient का hand नहीं जा पार है कोई भी fracture वगरा है तो उस condition में अपने PA view में भी image ली जाती है तो forearm के views AP और lateral और PA तिनों complete होते हैं एक image में आपको radius और अनला के factor दिखाए गए हैं आगे एक दो image हैं उनको देखिए और समझे Thank you Thank you Thank you Thank you Thank you Thank you